आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें इस क्वेश्चन में दिया है कि electric field in a region is uniform and it is given E equals to A I cap plus B J cap plus C K cap, ठीक है। तो हमें ये फाइंड करना है electric flux associated with a surface A equals to pi R square I cap, ठीक है। तो देखो हम ये जानते हैं जो हमारा Electric Flux होता है ये क्या होता है, ई इंटू ए होता है, ई डॉट ए, ठीक है। तो यहाँ से ये डॉट प्रोडक्ट है, ठीक है। तो यहाँ से देखो हम यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, हमें Electric Field का वैल्यू दे दिया है A I cap plus B J cap plus C K cap, ठीक है। डॉट, अब हमें एरिया वेक्टर दे दिया है, ये दे दिया पाई आर स्क्वायर, ये दिया है आई कैप, ठीक है। तो देखो होता क्या है कि ये मान लेते हैं हमारा कोई सरफेस है, ठीक है, और इसका एरिया वेक्टर ये है और Electric Field हमारा ये है, ठीक है। तो इनके बीच में क्या बन रहा है, थीटा, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा नेट फ्लक्स आता है ये फाई इक्वल्स टू ये आता है dot product of the E dot A, और इसको हम लिख सकते हैं E into A into cos theta, ठीक है। अब ये कैसे लिखते हैं, ये हमारा कब, जब ये यूनिफॉर्म होता है तब ये ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक यूनिफॉर्म दिया है, ठीक है, ये यूनिफॉर्म Electric Field दिया है और ये जो हमारा है यूनिफॉर्म एरिया वेक्टर भी दिया है, ठीक है। तो phi equals to E dot A put कर लेंगे और ये देखिए डॉट प्रोडक्ट है, तो अब यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट का कंसेप्ट यूज करेंगे, ठीक है। अब देखो I डॉट आई ये क्या है, डॉट प्रोडक्ट, तो मतलब डॉट प्रोडक्ट में क्या होता है, कॉस थीटा। जब I डॉट आई होगा, I डॉट आई, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसके बीच में थीटा क्या है, थीटा है हमारा जीरो डिग्री। तो लिखेंगे डॉट प्रोडक्ट होता है कि A dot B equals to mod A into mod B, ठीक है। जैसे ए डॉट बी ये होता है mod A into mod B into cos theta. अब यहाँ थीटा इक्वल्स टू क्या है, जीरो है, ठीक है। तो सेम क्वांटिटी के अगर साथ डॉट प्रोडक्ट होगा, जैसे x dot x, I dot I, J dot J, K dot K, तो वहाँ पे थीटा क्या बनेगा, जीरो। तो वहाँ से ये आ जाएगा हमारा मोड आई, आई क्या है हमारा यूनिट वेक्टर, इसका मैग्नीट्यूड वन होता है, तो वन इंटू वन ये आ जाएगा वन, ठीक है, आई कैप के लिए। तो सिमिलरली इस कंसेप्ट का हम इसमें यूज करेंगे, ठीक है। तो ए डॉट आई करेंगे तो I डॉट आई है ये, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा A into pi into R square, ठीक है, प्लस अब देखो जे डॉट आई, तो देखो ये हमारा क्या है, ये आई होता है, ये हमारा जे होता है और ये हमारा के होता है। तो देखो आई जे और आई के ये दोनों के बीच में कितना डिग्री बन रहा है, नाइन्टी डिग्री, और कॉस थीटा मतलब cos ninety degree equals to zero होता है। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, दोनों जीरो बन जाएंगे, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो प्लस जीरो। तो यहाँ से हमारा जो फाई आ गया ये आ गया हमारा A into pi into R square, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन का आंसर। अब यहाँ से हम ऑप्शन देख लेंगे तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।